Nischaltatve Jivanmukti means
निश्चलतत्वे जीवनमुक्ति का मतलब है कि जो इंसान अपने इरादे में अटल है, उसे मुक्ति से वंचित नहीं रखा जा सकता।
the only reason
ज्यादातर लोग अपने पूरे जीवन में भटकते रहते हैं और उन्हें समझ नहीं आता कि वो क्या करें।
knowing which way to go.
इसका एकमात्र कारण यह है कि वो बार-बार अपने जीवन की दिशा बदलते रहते हैं। हो सकता है कि वो असल में अपने जीवन की दिशा न बदलते हों, लेकिन उनके मन और भावनाओं में ये बदलती रहती है, बदलती रहती है और बदलती रहती है। इस अस्तित्व की प्रकृति ही ऐसी है कि
Today it is also a scientific fact,
आज ये एक वैज्ञानिक तथ्य भी है, लेकिन ये हर योगी का अनुभव है कि इस अस्तित्व में ऊर्जा है और चेतना है। भौतिक पदार्थ जैसी कोई चीज नहीं है। जैसा कि आज आप जानते हैं, भौतिक पदार्थ बस ऊर्जा की केंद्रित संरचनाएँ हैं।
concentrated patterns of energy.
विज्ञान आज इस बात को अच्छी तरह से जानता है, लेकिन चालीस हजार साल पहले जब शिव ने कहा था तो उन्होंने स्पष्ट रूप से ये कहा था, उनकी रुचि परम चेतना में थी या ऊर्जा में थी, भौतिक पदार्थ में कभी नहीं, क्योंकि वो इसे असली चीज की तरह नहीं देखते थे।
And
और उन्होंने इस बारे में पूरी स्पष्टता से बिना किसी उलझन के बात की।
so these are the only two things.
तो आपको सिर्फ इन्हीं दो चीजों पर काम करना है। अरे, आपने हमें बताया क्यों नहीं? आज सुबह हम सूर्य नमस्कार नहीं करते।
Today morning.
आप सूर्य नमस्कार मसल्स बनाने के लिए नहीं कर रहे हैं।
अगर आप ऊर्जा को जानना चाहते हैं तो अभी ये शरीर के रूप में केंद्रित है। अगर आप इसे खास तरह से इस्तेमाल करते हैं, सिर्फ़ तभी ये चटकना शुरू करेगी, वरना ये एक मिट्टी के ढेर की तरह बैठी रहेगी। अगर इसे यहाँ बैठकर चटकना है तो इसे एक खास तरह से रखना होगा। तो आप जो भी शारीरिक साधना कर रहे हैं, वो मसल्स बनाने के लिए नहीं है। वो इसलिए नहीं है कि जब आप घर जाएँ तो आप घर में लोगों पर हावी हो सकें। मैं महिलाओं को बता रहा हूँ। आप उनसे ज़्यादा मज़बूत बन सकती हैं। नब्बे दिनों की साधना के बाद आप उनसे ज़्यादा ताकतवर हो सकती हैं। अगर आपकी ऊर्जाएँ जागृत हो जाएँ और आपका मन एक दिशा में केंद्रित, तब ये बस उसी दिशा में उमड़ने लगेगा। क्योंकि मन का फोकस लगातार बदलता रहता है, इसलिए ऊर्जा को नहीं पता चलता कि किस तरफ़ बढ़ना है। आपके भीतर का जीवन ही उलझन में है, ये नहीं जानता कि किस दिशा में जाना है। मैं तो कहूँगा कि शायद पंचानवे, मेरे विचार से असल में ये निन्यानवे है, लेकिन मैं गलत नहीं होना चाहता। तो इंसान की कम से कम पंचानवे प्रतिशत ऊर्जा बस बर्बाद हो रही है, क्योंकि ज़्यादातर लोग किसी भी चीज़ पर अपना ध्यान ज़्यादा समय तक कायम नहीं रख पाते,
Is simply wasted. Otherwise, each of them
वरना उनमें से हर कोई एक नई संभावना, एक नया रास्ता खोल रहा होता। सात अरब लोग अगर वो सभी अपने मन और चेतना को एकाग्र कर लें तो बस हर चीज़ हर चीज़ को ज़ाहिर होना होगा।
nothing would be
कुछ भी छिपा नहीं रहेगा, बस हर चीज़। अगर कोई कुछ समय तक अपने मन, अपनी ऊर्जा और अपनी चेतना को एक दिशा में एकाग्र रख सकता है तो उसे न सिर्फ़ इस जीवन की प्रकृति का अनुभव हो जाता है, बल्कि पिछली चौरासी सृष्टियाँ जो हो चुकी हैं, वो भी उसके बोध में होंगी। मानव चेतना के द्वारा हर चीज़ खोली जा सकती है।